नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं polka dot के बारे में। और polka dot अब तक जितने भी आपने कॉइन्स के बारे में सुना है, ये उन सब में से थोड़ा सा समझने के लिए जटिल है, मतलब थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। तो आज ये जो polka dot है इसमें क्या खास है? इसमें खास सबसे बड़ी बात ये है कि ये जो अब तक आपने समझे थे सारे कॉइन्स, वो सब अपने एक सिस्टम एक ब्लॉकचेन पर काम करते हैं, लेकिन इसका जो मैकेनिज्म है ये कुछ डिफरेंट है और इसकी ब्लॉकचेन पर कई सारे टोकन बन सकते हैं। तो कुछ खास है, इथेरियम से एडवांस है, क्या है इन सब के बारे में जानते हैं इस वीडियो में। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम आपसे बात करने वाले हैं polka dot के बारे में। और polka dot के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो भी वीडियो में हम बात करेंगे ये एजुकेशनल कंटेंट है, कहीं से भी ये फाइनेंशियल एडवाइस मत समझ लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में कई जगह हम आपको ऐसा बताएंगे कि polka dot आपको लगेगा इससे अच्छा तो कोई कॉइन ही नहीं है, तो वहाँ पर एक्साइटेड होकर आप बाय ऑर्डर मत लगाइएगा, पूरी वीडियो देखिए। उसके बाद यही सारी चीज़ें, जितनी सारी चीज़ें मैंने बताई, इसका डिस्क्रिप्शन में भी link है, उनसे वेरीफाई करिए, अपना खुद से गूगल पर सर्च कीजिए, सब कुछ फ्री है, तो एक मिनट में लगेगा ताकि आप डबल श्योर हो जाएँ और अच्छे से डिसीजन ले सकें कि किस टोकन में, किस कॉइन में आपको कितना इन्वेस्ट करना है या नहीं। तो polka dot के बारे में जानते हैं, polka dot क्या है। तो polka dot के बारे में जानने से पहले इसकी हिस्ट्री में जान लेते हैं कि क्या इसकी हिस्ट्री कैसे शुरुआत हुआ था। तो polka dot की हिस्ट्री शुरुआत हुई थी वापस इथेरियम से। जैसे एडा की हिस्ट्री शुरुआत हुई थी इथेरियम से, वैसे ही इसकी भी हिस्ट्री शुरुआत हुई थी इथेरियम से। तो इथेरियम के को फाउंडर रह चुके हैं, जो अभी इसके फाउंडर हैं polka dot के, वो इथेरियम के भी को फाउंडर रह चुके हैं, जिनका नाम है gavin wood. और gavin wood की एक और कंपनी चल रही है जिसका नाम है पैरिटी टेक्नोलॉजी। और पैरिटी टेक्नोलॉजी का काम था, सब चीज़ ध्यान से सुनिए, ये सारी चीज़ एक चेन मिलकर बनाएंगे तभी आपको पूरी स्टोरी समझ में आएगी कि ये हुआ क्या है। और उसके बारे में उसके बाद फिर हम अपना भी कंक्लूजन देंगे कि इसमें मेरे क्या समझ में आ रहा है। तो gavin wood की कंपनी थी पैरिटी टेक्नोलॉजी, जो कि बनाती थी ब्लॉकचेन से रिलेटेड कुछ जो भी ज़रूरत होती ब्लॉकचेन में वो सारी चीज़ें बनाती थी, और मल्टी सिग्नेचर वाले वॉलेट, यानी कि कई सारे लोग उसको यूज़ कर सकते हैं, ऐसे हार्डवेयर वॉलेट बनाती है। तो यहाँ तक का सब कुछ ठीक है। उसके बाद फिर gavin wood अपने एक दोस्त के साथ मिलकर वेब थ्री नाम से एक एनजीओ बनाते हैं, जिसमें कि वो उसका काम होगा कि polka dot को सपोर्ट करना, सर्च, रिसर्च और डेवलपमेंट में उसकी मदद करना। तो ये वेब थ्री बनी। तो यहाँ पर तीन कंपनियाँ हो गई। अब उसके बाद फिर polka dot ने अपने आईसीओ लॉन्च किया, जिसमें आईसीओ में क्योंकि polka dot का इतना ज़्यादा भयंकर टेक्नोलॉजी, अभी आगे वीडियो में मैं बताऊंगा, जब बताऊंगा polka dot क्या है तो आपको भी लगेगा कि हाँ polka dot से अच्छा तो कोई है ही नहीं। तो यही सारा प्रोजेक्ट जब उन्होंने लॉन्च किया मार्केट में, तो polka dot को लोगों ने हाथों हाथ लिया और 50% इनकी जो सप्लाई थी वो हाथों हाथ बिकी और 140 मिलियन डॉलर की, यानी 140 मिलियन डॉलर के ईथ यानी इथेरियम के रूप में इनको इथेरियम मिला और उन्होंने polka dot लोगों को सेल किया। 50% यानी 5 मिलियन 10 मिलियन टोटल सप्लाई के आसपास है इसकी अभी, और सप्लाई भी कुछ अपडेटेड है, वो लास्ट में बताऊंगा। तो 50% सप्लाई उस समय जितनी थी वो बिक गई।
तो 140 मिलियन इनको डॉलर रिसीव हुआ और वो डॉलर हार्डवेयर वैलेट में Store किया गया, यानी कि वो इथेरियम हार्डवेयर वैलेट में Store किया गया। और वो वैलेट किसके थे? जो पैरिटी टेक्नोलॉजी ने हार्डवेयर वैलेट बनाए थे वो। और ये डिसाइड कौन किया था? वेब थ्री, जो कि वेब थ्री ये सब की, यानी gavin wood और पीटर करके एक लोग हैं, उन, उन्होंने बनाई थी। तो ये सब कुछ देखिए घर ही घर में चल रहा है, जैसे होता नहीं हमारे आज हमारे बीच में कि सब कुछ एक ही लोग डिसाइड करते, वही चीज़ यहाँ भी चल रहा है। अब वेब थ्री ने डिसाइड किया कि पैरिटी के जो भी हार्डवेयर है उसमें सारा जो पैसा है, फंड सारा जितना भी रेज हुआ है polka dot को इंक्रीमेंट बनाने के लिए, बढ़ाने के लिए, वो सारा इन हार्डवेयर वैलेट में रखा जाए। दस दिन के बाद खबर आती है कि वो सारे हार्डवेयर वैलेट में कुछ ऐसा इशू आया कि सारा फंड फ्रीज हो गया परमानेंटली, अब उनको यूज़ नहीं किया जा सकता किसी भी मेम्बर के ज़रिए, और वो हवा में गायब हो चुके हैं, सब सिक्सटी परसेंट अमाउंट लॉस हो चुका है। तकरीबन पाँच लाख तेरह हज़ार इथेरियम थे जो उस समय यानी 2019 के समय में इतने ज़्यादा वैल्यू नहीं रखते थे, क्योंकि 2019 में इथेरियम की वैल्यू उतनी नहीं थी जितनी आज है। हाँ, उस समय के हिसाब से थी ज़रूर, लेकिन इतनी नहीं थी। तो 66% उनका वैल्यू जो भी इनिशियल मिला था वो ख़राब हो गया। उसके बाद भी polka dot उसी तरह चलता रहा जिस हिसाब से वो चलता रहा, क्योंकि polka dot का इतना ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है जो कि जो कि लोगों को पता चला कि इस तरीके से मिसहैपनिंग हुई है, तो लोगों ने फिर से उसमें इन्वेस्ट किया और फिर से उनकी आईसीओ जो लॉन्च किया 2019 के बाद से, फिर सेकंड सेल किया, फिर थर्ड सेल किया, फिर उसके बाद पब्लिक सेल के लिए लाए। तो जो प्राइवेट सेल थी उसमें भी लोगों ने बहुत अच्छा खासा इन्वेस्ट किया और फिर से इनके पास पैसा आया और उसी तरीके से सब कुछ चलता रहा। तो ये इनकी हिस्ट्री है। आप जानते हैं polka dot कैसे काम करता है, क्या polka dot है। तो polka dot अब तक जितनी भी ब्लॉकचेन को लोग यूज़ कर कर अपने कॉइन बनाते हैं, तो polka dot उससे थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से काम करता है। polka dot ने एक सब्सट्रैक्ट ब्लॉकचेन को यूज़ किया है, सब्सट्रैक्ट ब्लॉकचेन फ्रेमवर्क को यूज़ किया है, जो कि आ, आ, एक प्रोडक्ट है पैरिटी टीम का। पैरिटी टीम कौन? जो कि जिसकी फाउंडर है gavin wood. तो ये सब चीज़ इन्हीं का ही चल रहा है। और क्योंकि जो gavin wood है उनको एक लैंग्वेज भी खास आती है, जिसकी वजह से इथेरियम में भी बहुत खास थे, उसका नाम है सॉलिडिटी लैंग्वेज। तो सॉलिडिटी लैंग्वेज जो लोग ब्लॉकचेन में काम करते हैं वो जानते हो किस तरीके से इसमें खास रहती है। तो इसकी वजह से इसमें काफ़ी सारी ऐसी छोटे-छोटे कंपोनेंट को मिलाकर ये ब्लॉकचेन बनाई जाती है, जो आगे हम बात करते हैं। और इनकी वेबसाइट पर सबसे पहले देखते हैं कि ये अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो ये इनकी पूरी ब्लॉकचेन है, इस तरीके से ये है। एक एक पार्ट का यहाँ पर अलग-अलग नाम है, अलग-अलग रोल है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले जो इसमें रोल आता है वो रिले चेन है। रिले चेन ये है, रिले चेन जहाँ मेरा माउस चल रहा है, इसको देखिए। और इसमें कहाँ है रिले चेन? ये है रिले चेन, ये वाइट वाली। उसके बाद नेक्स्ट रिले चेन का काम क्या है कि polka dot को रिस्पॉन्सिव सिक्योर सिक्योरिटी प्रोवाइड कराना, ये इसका एक तरीके से हार्ट की तरीके से काम करता है। उसके बाद पैराचेन, पैराचेन क्या है? ये है। अब इसमें कहाँ पैराचेन है? पैराचेन इसमें यहाँ पर है। एक एक चीज़ ध्यान से समझिएगा। पैराचेन का यूज़ क्या है कि जितनी टोकोनॉमिक्स है, जो ब्लॉकचेन पर जो जो चीज़ स्क्रिप्ट लिखी गई है वो सारी चीज़ें ध्यान रखना। उसके बाद है पैरा थ्रेड, उसके बाद है ब्रिजेस। और ब्रिजेस का यूज़ क्या है? ब्रिजेस का यूज़ ये है ये है ब्रिजेस। ब्रिजेस का यूज़ क्या है कि जैसे बिटकॉइन में ट्रांजैक्शन हुआ है तो वो सारी चीज़ें मतलब किसी अदर नेटवर्क पे जो ब्लॉक, जो इसकी ब्लॉकचेन पर नहीं है, क्योंकि इस ब्लॉकचेन का ये सारे जितने भी ब्लॉक्स हैं इन सब का यूज़ क्या है कि कोई भी अदर प्रोडक्ट आप इस पर बना सकते हैं। मतलब ये खुद से एक ब्लॉकचेन प्रोवाइड कराती है। जैसे कि अभी कुसामा या कई आरे, कई सारे और जो टोकन्स या कॉइन्स बनते हैं वो इसकी ब्लॉकचेन को यूज़ कर सकते हैं। मतलब अभी तक क्या होता था कि जैसे बिटकॉइन एक ब्लॉकचेन को यूज़ करता है तो आप यहाँ पर इनकी ब्लॉकचेन को यूज़ करेंगे तो उनसे फ़ायदा क्या मिलेगा, ये सारा जितना सारी चीज़ करने का फ़ायदा क्या है कि आपके ट्रांजेक्शन सीमलेस होंगे, सारे ट्रांजेक्शन लगभग लगभग लो कॉस्ट पे होंगे, हो सकता है शुरुआत में फ्री हो, और जितनी भी स्क्रिप्ट है वो सब आपस में शेयरिंग होगी, और जितना जो चाहे वो अपना सेपरेट डेटा रख सकता है, जितना चाहे उतना आपस में शेयर कर सकता है। तो एक शेयरिंग, स्केलेबिलिटी, ये सारी चीज़ें बढ़ाने के लिए ये नई तरीके का सिस्टम polka dot ने लाया है, इसीलिए polka dot थोड़ा सा टेक्निकल है। और उसके बाद कुछ और सारी चीज़ें हैं polka dot में। यहाँ पर जो रोल है वो नॉमिनेटर हैं, वैलिडेटर हैं, जो इनके सिस्टम को सिक्योर करते हैं, क्वालिडेटर, फिशरमैन, वो सारी चीज़ें एक एक करके यहाँ पर हैं, उनके बारे में ये सब चीज़ें दिया हुआ है। तो polka dot एक डिफरेंट तरीके से काम करने वाली चीज़ है। अब जानते हैं polka dot की टोकोनॉमिक्स क्या है, polka dot किस हिसाब से इसके टोकन डिसाइड हैं, कितने मार्केट में सर्कुलेट हैं, कितने आने हैं, ये एक अलग चीज़ है। polka dot का जो सिस्टम डिसाइड किया गया वो भी थोड़ा सा डिफरेंट है। इसके जो टोकन की टोटल सप्लाई है वो भी कुछ डिफरेंट है, टेक्निकल में जाके हम समझते हैं। अब बात करते हैं इसकी टोकोनॉमिक्स की, क्या इसका यूज़ किस हिसाब से इसकी टोकन सप्लाई है, क्या मार्केट में सर्कुलेट है, इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ये प्रूफ ऑफ स्टेक पर काम करता है। तो सबसे ज़्यादा इसकी स्टेकिंग होती है, सिक्सटी टू परसेंट मार्केट में जो सर्कुलेट है वो स्टेक कर दिया गया है। तो स्टेकिंग से काफ़ी ज़्यादा रिवॉर्ड लोग पा रहे हैं। और इसकी टोटल सप्लाई की बात किया जाए तो टेन मिलियन है। अब इस हिसाब के जो जिस हिसाब से इनका प्रोजेक्ट है उस हिसाब से सप्लाई आपको बहुत कम लग रही होगी टेन मिलियन, क्योंकि जब आज की तारीख में वन क्वाड्रिलियन से ज़्यादा ज़्यादा लोग टोकन सप्लाई में ला रहे हैं तो वहाँ पर टेन मिलियन बहुत कम है। तो इनके पास एक सिस्टम ये भी है कि अगर इनकी वैलिडेटर यानी जिन लोगों ने स्टेकिंग किया है, आप हम नहीं, हम लोग बहुत थोड़ा थोड़ा स्टेक करते हैं, जो ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में स्टेक किए हुए हैं वो वैलिडेटर कहलाते हैं। और वो लोग अगर चाहें उनमें से 86 परसेंट अगर वोटिंग होगी तो 10 परसेंट से लेकर 100 परसेंट तक इसकी सप्लाई को बढ़ाया जा सकता है। यानी कि वन टेन बिलियन है तो वन बिलियन तक जा सकती है, हंड्रेड परसेंट तक का बढ़ाया जा सकता है इसको। तो ये टोटल सप्लाई है। उसके बाद इसका यूज़ और क्या-क्या है, इसका यूज़ ये है कि जब कभी इनकी पैराचेन पर, जो पैराचेन हमने दिखा ये सर्किल, उसमें जब कभी कोई नए ब्लॉकचेन को यूज़ करता है तो जब वो टेस्टिंग के लिए आती है तो उसमें स्टेकिंग करनी पड़ती है। वो जैसे एक बार अभी कुसामा का आया था, कुसामा के साथ डॉट को लगाकर स्टेक करना था तो काफ़ी सारे रिवॉर्ड मिलते हैं। तो जब वो स्टेक कंप्लीट हो जाता है तो वो रिवॉर्ड आप वापस विड्रॉल कर सकते हैं। तो ये सारे सिस्टम में यूज़ होता है, गवर्नेंस में यानी कि वोटिंग के लिए यूज़ होता है। तो इस तरीके से इसका यूज़ केस है। बाकी सभी चीज़ें नॉर्मल हैं, कुछ खास ऐसा नहीं है। और अभी जो टोकन की सप्लाई है वो मार्केट में लगभग टेन मिलियन सप्लाई है और टेन मिलियन ही सप्लाई हो चुकी है, थोड़ी बहुत बची हुई है।
उसके बाद अब जल्द ही इसकी सप्लाई कुछ ना कुछ बढ़ जाएगी, तो उसके बाद इसका प्राइस देखते हैं अप जाता है या डाउन जाता है। तो अब तक आपने इतनी लंबी मेरी वीडियो देखी है, काफ़ी ज़्यादा आप बोर हो चुके होंगे। तो अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी सारी वीडियो में polka dot के बारे में बताया, लेकिन जो polka dot को बनाया है gavin wood, उनसे नहीं मिलवाया। तो gavin wood से मिलवा देते हैं आपको। gavin wood काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं, थक जाते हैं और फिर वो अपनी स्ट्रेस दूर करते हैं। वो कैसे, साइड में आप देख रहे हैं कि कैसे अच्छी खासी मेहनत के बाद अच्छी खासी सिस्टम से अपनी मेहनत दूर की जाती है, वो भी पब्लिकली इंटरव्यू में। तो ये एक अच्छी चीज़ है। खैर दोस्तों, ये एक मजाक की तरह से लीजिएगा, इसको बिल्कुल सीरियसली मत लीजिए। सबकी अपनी अपनी लाइफ है, सब अपनी तरह एंजॉय करते हैं। बाकी आपकी भी कोई राय हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा। उसके बाद अब बात करते हैं polka dot के पोटेंशियल की। तो polka dot का पोटेंशियल है वो इसलिए क्योंकि polka dot एक यूनिक चीज़ लेकर आ रहा है। अभी आने वाले समय में जब इथेरियम भी इनकी ही चीज़ फॉलो कर रहा है, वो जो शार्डिंग नेटवर्क है, वो जो शार्डिंग तरीका है ब्लॉकचेन का जो इनका यूज़ करने का है, वो इथेरियम 2.0 में वो भी लॉन्च करने जा रहा है। तो ये एक यूनिक चीज़ लेकर आए हैं और सारा सिस्टम इनका यूनिक है, तो फ्यूचर पोटेंशियल भी है और कभी भी इसको अच्छा खासा पंप मिल सकता है, जो अभी तक इतना बड़ा पंप जो नहीं देखने को मिल रहा है। और सप्लाई को लेकर कुछ इश्यूज़ हैं। इश्यूज़ का मतलब यही कि सप्लाई अपने हिसाब से है, जब चाहे तब इसको बढ़ा सकते हैं। वो मैटर रखती है लेकिन इतना मैटर नहीं रखती है और इसको लॉन्ग टर्म के लिए सोचा जा सकता है, अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थी मेरी polka dot के बारे में वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपकी polka dot के बारे में क्या राय है उसके बारे में मुझे ज़रूर कमेंट के बारे में बता, कमेंट से बताइए, ताकि मुझे भी पता चले polka dot को लेकर आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं। तो थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए। और हमारे सोशल मीडिया के जो भी link है वो सब डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। एवरीथिंग अजय सभी जगह का कोड है। स्कैमर से बच के रहिएगा, स्कैमर से कभी भी कोई पैसा मत दीजिएगा। Thank you so much video देखने के लिए। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को। धन्यवाद।